देखिए सूट जब बनाते हैं हम, कुर्ती बनाते हैं, तो सबसे पहले यहाँ से इस प्रकार से ये लंबाई, लंबाई है इसकी 27। अब हम इसका नापते हैं चेस्ट। यहाँ पर टेप इस प्रकार से ले लीजिए और यहाँ पर नापिए चेस्ट, ये देखिए 36। और फिर अपर चेस्ट भी नाप लीजिए इस प्रकार से, ये कितना आ रहा है 34। अब देखिए यहाँ से नीचे लीजिए और नाप लीजिए कमर का 30, तो 30 इंच इनकी कमर है। अब देखिए यहाँ पर इस प्रकार से ले लीजिए हिप पर और ऐसे, ये देखिए 36। तो देखिए 36 हिप है, अपर चेस्ट इसका है ऊपर वाला 34, कमर है इनकी 30 इंच और हिप है 36 इंच। तो इस प्रकार से इसका नाप होता है। अब मैं आपको सिखाता हूँ कि shoulder और Armhole किस प्रकार से नापते हैं। उससे पहले मैं आपको आस्तीन का नाप लेना सिखाता हूँ। देखिए आस्तीन का नाप इस जगह से नहीं होता है, यहाँ से होता है। आस्तीन का नाप कभी भी इस जगह से लीजिएगा, यहाँ पर आस्तीन का नाप नीचे आ जाता है। shoulder नापेंगे हम तो सबसे पहले shoulder भी हम यहीं तक नापेंगे और यहीं से आस्तीन का नाप लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर लगाएंगे हम इसी प्रकार से फ्रिल, तो यहाँ से यहाँ तक का एक नाप चाहिए और यहाँ से इस प्रकार की फ्रिल का। तो ये रखा हमने, देखिए यहाँ से ये कितनी आ रही है 13 इंच, 13 और ये साढ़े चार इंच यानी साढ़े सत्रह इंच। तो 13 इंच हम आस्तीन का नाप लिखेंगे लंबाई का और साढ़े चार इंच की रहेगी फ्रिल, ठीक है, इस प्रकार से। अब नाप लेते हैं इनके shoulder का। ये देखिए इनका जो shoulder है, shoulder का नाप हमें यहाँ पर देखिए ये हड्डी आती है हमारी shoulder वाली, यहाँ पर ही नाप लेना है। तो इस तरह से यहाँ से यहाँ तक इनके shoulder आ रहे हैं 14 इंच, फिक्स 14 इंच के shoulder बनेंगे तो इनको बिल्कुल परफेक्ट फिटिंग आ जाएगी। तो देखिए shoulder लिखते हैं हम 14 इंच। तो देखिए Armhole हम कैसे नापेंगे, ऐसा हाथ को उठाने लगाइए कस्टमर को और यहाँ रखने लगाइए। देखिए इस प्रकार से जब भी आप कस्टमर का नाप लेंगे तो इस प्रकार से उन्हें हाथ रखने लगा दीजिए और ये जो टेप है हमारा इस प्रकार से लीजिए यहाँ से। और अब जब हमने टेप यहाँ लगा दिया है तो इन्हें कह दीजिए कि आप हाथ को सीधा कर दीजिए। ये देखिए ऐसे, ये है Armhole को सही तरीका नापने का। देखिए दोस्तों Armhole इनका आ रहा है 16 इंच, तो हम इसका Armhole रखेंगे साढ़े सोलह इंच, क्योंकि आधा इंच Armhole थोड़ा लूज रहता है। तो Armhole इसका साढ़े सोलह इंच। ठीक है, अब देखिए इस कुर्ती की अगर यहाँ पर इस प्रकार से लूजिंग नहीं चाहिए और फिटिंग चाहिए तो क्या करेंगे हम, इसका नापेंगे हम Bicep. यहाँ से इस प्रकार से Bicep भी नाप लीजिए। ये Bicep आ रहा है इनका परफेक्ट साढ़े बारह इंच, तो हम इसे एक उंगली अंदर रखकर तेरह इंच रखेंगे। और Bicep नापने का तरीका क्या है, जैसे कि हमारी ये shoulder था, shoulder से पाँच इंच, ये देखिए इस प्रकार चार से पाँच इंच के बीच में हमें Bicep नापना है। यहीं से हमारे Armhole का नाप निकलता है। तो देखिए जैसे मैंने ये नाप लिया साढ़े बारह है तो हमने रखा इसे तेरह इंच। तो Bicep भी लिख रही है, Bicep तेरह इंच। ठीक है, ये दोनों नाप Armhole और Bicep क्यों नापते हैं, जब मैं आपको कुर्ती की कटिंग करके दिखाऊंगा तो इन नापों का महत्व समझाऊंगा कि ये माप हम क्यों देते हैं और क्यों लेते हैं। और देखिए जब हम कुर्ती की कटिंग करेंगे अगले वीडियो में तो उस वीडियो को भी देखिएगा। उससे पहले जो मेरा मेजरमेंट का है नाप, इसको देख लीजिएगा। तो दोस्तों देखिए आगे का गला हम किस प्रकार से नापेंगे, बोटनेक है तो ये देखिए ये है, ये बोटनेक जब गला बनेगा तो यहाँ नहीं रहेगा, थोड़ा सा साइड में जाएगा। तो हम बोटनेक गला भी अंदाजन नहीं बनाएंगे, यहाँ से इस प्रकार से नाप लेंगे। ये देखिए ऐसे, तो ये बोटनेक गला इनका साढ़े नौ इंच चौड़ा आएगा। तो यहाँ पर आप बोटनेक को साढ़े नौ इंच चौड़ा लिख लीजिए। ठीक है, अब जब हम साढ़े नौ इंच चौड़ा लिख लेते हैं बोटनेक का गला, तो इसकी लंबाई भी नाप लीजिए। तो देखिए ये यहाँ पर देखिए साढ़े चार इंच आएगा। बोटनेक गले की लंबाई हम रखेंगे साढ़े चार इंच, तो यहाँ पर साढ़े चार इंच लिख लीजिए। अब जो पीछे का गला है बोटनेक वाला, उसे भी हम रखेंगे साढ़े चार इंच। ठीक इसी प्रकार से हम कुर्ती का नाप लेते हैं और इस प्रकार की डिजाइनर कुर्ती की कटिंग हम अगले वीडियो में करके आपको बताने वाले हैं और उसका नाप आज हमने पहले ले लिया है। तो इस मेजरमेंट का आपको नाप कैसे लगा ज़रूर बताइएगा और कमेंट्स बॉक्स पर जाकर कमेंट करिएगा और सभी आपके मन में जो भी डाउट हो मुझे ज़रूर पूछिएगा, मैं आपको बताने के लिए तैयार हूँ। ये जो वीडियो हमारा डल रहा है Parag Tailors पर डलेगा और Parag Tailors जो हमारा चैनल है इसे सब्सक्राइब कीजिएगा यदि वीडियो हमारा पसंद आता है तो, और बेल आइकन का बटन अवश्य दबाइएगा आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए।